नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। अभी मैं वेबसाइट चेक कर रहा था Government polytechnic unnao का, तो उसमें एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जो स्लाइडें चलती रहती हैं, उसमें लिखा था कि एक तारीख से क्लासेस जो है आपके स्टार्ट हो जाएंगी। एक तारीख कंफ्यूज मत होइए, आने वाला एक तारीख जो एक अक्टूबर है, क्लासेस आपके एक अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगे। एडमिशन के लिए प्रोसेस में जो टाइम लग रहा है, जो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आया है, उसका रीज़न ये था कि सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम्स जो है उन्नीस तारीख को रिजल्ट आने वाला है। उन्नीस तारीख को रिजल्ट आने के बाद मुझे लगता है आप लोगों के एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों, पहले पिछले साल क्या होता था, जब आप पैसे जमा करते थे तो आपको ना अलॉटमेंट लेटर जो है उसके पीछे जो है एक लेटर प्रिंट होके मिलता था, जो उसमें लिखा रहता था कि आप जो है टू वीक्स का टाइम दिया रहता था कि एडमिशन जो है दो हफ्तों के बीच में मैक्सिमम आपको करवा लेना है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपसे अगेन रिक्वेस्ट करूंगा कि सभी लोग जो है विद इन टेन डेज़ जब भी आपकी काउंसलिंग कंप्लीट हुई है और थर्ड राउंड की काउंसलिंग से पहले जो कि चौबीस को कंप्लीट हो रही है, उससे पहले जाके आप अपना एडमिशन करवा सकते हैं। आपको हॉस्टल भी पहले मिल सकता है, है ना, क्योंकि बाद में हॉस्टल जाएंगे लेने, अगर फिल हो चुका होगा तो नहीं मिलेगा। ऐसा भी नहीं है कि कोई लखनऊ से गाज़ियाबाद आया है तो उसको कॉलेज में अगर हॉस्टल अलॉट हो गया है तो कोई जो है देवरिया से आ रहा है तो वो कह रहा है जी लखनऊ वाले को निकाल दो, मैं तो काफ़ी दूर से आया हूँ, ऐसा नहीं होता है। तो आप पहले जाइए, अपना एडमिशन प्रोसेस करवाइए और उन्नीस को रिजल्ट आएगा आई थिंक, तो उन्नीस के बाद आप बीस को, इक्कीस को, बाईस को जब भी जाना चाहें जा सकते हैं। तो ये मुझे Hewett polytechnic से मिला था इन्फॉर्मेशन और बाराबंकी में भी मिला था, और आज मैंने उन्नाव की वेबसाइट चेक की तो वहाँ पे उन्होंने भी नोटिफिकेशन जारी किया है कि एक तारीख से क्लासेस आपके स्टार्ट हो जाएंगे और पच्चीस तारीख से सेकेंड ईयर वालों का जो थर्ड सेमेस्टर के क्लासेस हैं वो भी प्रॉपर वे में चलने लगेंगी। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।